तो गुड मॉर्निंग। आज हम पढ़ेंगे प्रज्ञा सीरीज संस्कृत भाग सेकंड क्लास है आपके फोर्थ लेसन है आपके दशमः पाठः। कौन सा पाठ है? दसवां पाठ है। पाठ का नाम है सर्वनाम शब्दानाम क्रियापदनाम च प्रयोग। सर्वनाम शब्दों में क्रिया का जो प्रयोग होता है उसके बारे में हम पढ़ेंगे। लेसन पढ़ने से पहले हम लेसन के शब्दार्थ पढ़ेंगे। पठती पढ़ता है, पठत दो पढ़ते हैं, पठंती पढ़ते हैं, सब पढ़ते हैं मतलब है ना। तृणम घास, चरती चरती है, अयम यह पुल्लिंग शब्द है ये, वेगेन तेजी से, धावती दौड़ता है, धेनुः गाय, जलम पानी, पिबती पीता है, इयम यह स्त्रीलिंग शब्द है यह, यह इदम यह नपुंसकलिंग शब्द है, नमती नमस्कार करती है, नृत्यति नाचती है, खादती खाती है। अब हम लेसन पढ़ेंगे। सबसे पहले हम पढ़ेंगे कि संस्कृत में वचन कितने होते हैं। तो संस्कृत में वचन होते हैं तीन। कौन कौन से? एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। अब हम पढ़ेंगे सर्वनाम शब्द। जो नीचे दिए हुए हैं वो सर्वनाम शब्द है। क्या है? सर्वनाम शब्द। ये जो सर्वनाम शब्द है उसमें प्रथमा विभक्ति में जो आपके दिया हुआ है वो तीनों लिंगों में अलग अलग आएगा। तो मैं सबसे पहले आपको पढ़ा रही हूँ पुल्लिंग का जो आपके यहाँ दिया हुआ है। सह, सह का है वह, तौ का वे दोनों और ते का वे सब, है ना। अब स्त्रीलिंग का इसमें दिया हुआ नहीं है। स्त्रीलिंग में एक वचन में आएगा सा, जिसका अर्थ होगा वह, द्विवचन में आएगा ते, जिसका अर्थ होगा वे दोनों, और बहुवचन में आएगा ता, जिसका अर्थ होगा वे। और नपुंसकलिंग में आपके आएगा तत्, एक के लिए आएगा तत्, दो के लिए आएगा ते, और दो से अधिक के लिए आएगा तानी। मतलब वही आएगा वह, वे दो और वे सब, है ना। अब आपके मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष जो है वो समान चलेंगे, क्योंकि इसमें स्त्रीलिंग और पुल्लिंग दोनों ही आएंगे। नपुंसकलिंग के लिए शब्द नहीं आएगा, क्योंकि वो जो उत्तम पुरुष में है वो बोलने वाला होता है और मध्यम पुरुष में जो है वो सुनने वाला होता है। तो अगर आप नपुंसकलिंग चीज़ के लिए कुछ बोलते हो तो वो ना तो बोल सकता है ना सुन सकता है। अब हम वापस से एक बार पढ़ेंगे प्रथम पुरुष। प्रथम पुरुष में क्या है? सह। सह का अर्थ क्या है? वह, और तौ का वे दोनों और ते का वे सब, है ना। मध्यम पुरुष में क्या है? त्वम। त्वम का अर्थ क्या है? तुम। युवाम का तुम दोनों और यूयम का तुम सब। अहम का मैं, आवाम का हम दोनों और वयम का हम सब। इसमें जो मैंने अभी आपको पढ़ाया था स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग में प्रथम पुरुष के बारे में मैंने आपको पढ़ाया था, और पुल्लिंग तो इसमें दिया हुआ है, पर आपके मैंने अभी जो स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग पढ़ाया वो आपकी बुक में दिया हुआ नहीं है, है ना। यहाँ अब हम पढ़ेंगे कुछ पिक्चर दिए हुए और उसके साथ में कुछ लिखा हुआ है। पहला पिक्चर है जिसमें लिखा हुआ है सह पठति, मतलब वह पढ़ता है। उसमें और नीचे लिखा है त्वम पठसि, मतलब तुम पढ़ते हो, और अहम पठामि, उसका अर्थ होगा मैं पढ़ता हूँ। तीनों में आपके तीनों शब्द दिए हुए हैं ना। पहला है प्रथम पुरुष, दूसरा है मध्यम पुरुष और तीसरा है उत्तम पुरुष। और तीनों में अलग अलग आपके वचन भी दिए हुए हैं। प्रथम पुरुष के साथ में जो आपके वचन है वो एक वचन है और मध्यम पुरुष में भी एक वचन है और उत्तम पुरुष में भी एक वचन है। आगे भी हम पढ़ेंगे वो प्रथम पुरुष ही रहेगा, पर उसमें जो वचन है आपके क्या हो जाएंगे, द्विवचन हो जाएंगे, क्योंकि यहाँ दो के बारे में हम पढ़ रहे हैं। तो पठत मतलब वे दोनों पढ़ रहे हैं। युवाम पठत मतलब तुम दोनों पढ़ रहे हो। आवाम पठावा मतलब हम दोनों पढ़ रहे हैं। अब भी हम पढ़ेंगे प्रथम पुरुष, उसका कौन सा वचन पढ़ेंगे, बहुवचन। बहुवचन में क्या है, सबके लिए पढ़ेंगे, तो मतलब ते पठंती, वे सब पढ़ रहे हैं। यूयम पठत, तुम सब पढ़ रहे हो। और क्या है आगे, वयम पठामः, हम सब पढ़ रहे हैं। आगे है आपके, उसमें है एक लड़का है जो खेल रहा है, तो क्या आएगा, अयम बालकः क्रीडन्ति, यह बालक खेल रहा है या खेलता है। दूसरे पिक्चर में दो लड़के, तो इमौ बालकौ क्रीडतः, ये दोनों बालक खेलते हैं। तीसरे पिक्चर में है बहुत सारे बालक, दो से अधिक, इमे बालकाः क्रीडन्ति, ये सब बालक क्या करते हैं, खेलते हैं। आगे जो बचा हुआ लेसन है आपके, हम नेक्स्ट डे पढ़ेंगे।